हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में बताऊंगा आपको कि घर में यूज होने वाले डोमेस्टिक पाइप को अंदर से कैसे साफ करेंगे। पाइप में लंबे वक्त तक जमा होने के कारण पानी की अंदर कलाई और धूल मिट्टी पानी की जंग जैसी फर्द बन जाती है। चलिए देखते हैं। पाइप की सफाई के लिए हमें पहले तो एक कुपी लेना हुआ जो की फिरनल होता है और इसके बाद हमें एक क्रीवन 500 ml की एक ऐसेट की बुटर लेनी होगी और इसके बाद हम इसको देख लेते हैं इसमें जो चारों तरफ से जो आप देख रहे हैं पानी की अंदर जमा ह हुआ एक कलाई है जो काफी हरे कलर की है और इसको साफ करना थोड़ा टफ है तो एक साधन तरीका है इन दो चीजों का यूज़ झाल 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 पाफ करने के लिए इसके अगले छोड को हम नल में लगाएंगे अगले छोड को हम बाहर करेंगे जिससे की एसेड पूई दर से निकल जाए दोस्तो ये था एक कचड़ा और हो गई इसकी सफाई दोस्तो ये कैसे लगी आपको जानकरी प्लीज शेर कीजिए